इस करुणा कलित हृदय में क्यों विकल रागिनी बजती, क्यों हाहाकार स्वरों में वेदना सीम गरजती। नमस्कार, समझ में आ गया होगा क्योंकि आज हम शुरू करने जा रहे हैं Aansoo, और इसको लिखा है Jaishankar Prasad ने और हमारे फोर्थ सेमेस्टर के सिलेबस में है ये। आ, इसका हिंदी वर्जन नहीं, इंग्लिश वर्जन है जो कि ट्रांसलेट किया है चार्ल्स एस जे वाइट ने। लेकिन इंग्लिश वर्जन को समझने के लिए साथ साथ आपको हिंदी वर्जन भी समझना होगा, आ, क्योंकि आ, इस पेपर का ही नाम है English Indian literature in translation. तो अगर आपके मान लीजिए एग्ज़ाम में आता है ये स्टेंजा, कोई भी स्टेंजा आ सकता है आपके, क्योंकि जो आपकी सेवेंथ और एट्थ यूनिट है उसमें एक प्रोज पैराग्राफ है जो हिंदी टू इंग्लिश आपको ट्रांसलेट करना है और एक इंग्लिश टू हिंदी ट्रांसलेट करना है। एट्थ यूनिट में आपका <clears throat> poem poetry का पैसेज होगा, स्टेंजा होगा, वो आपको एक स्टेंजा हिंदी से इंग्लिश में और इंग्लिश से हिंदी में ट्रांसलेट करना पड़ेगा। तो आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों को ही पोइट्री से फेमिलियर होना, परिचित होना ज़रूरी है। अब पोइम को शुरू करने से पहले हम थोड़ा सा Jaishankar Prasad जी के बारे में जान लेते हैं। Aansoo को जो ट्रांसलेट किया गया है इंग्लिश में उसका टाइटल है the garden of loneliness. Jaishankar Prasad ji का परिचय देखिए। Jaishankar Prasad was born on January thirty eighteen eighty nine in Varanasi, India. तो Jaishankar Prasad जी का जन्म 30 जनवरी अठारह सौ नवासी को वाराणसी, भारत में हुआ था, उत्तर प्रदेश में हुआ था आप कह सकते हैं। He had a short span of life and died at the age of 48 on November 15, 1937। तो बुक में चौदह जनवरी दिया गया था जो कि गलत है, मैंने काट कर इसको पंद्रह नवंबर कर दिया। मैंने कई जगह देखा तो उनकी जो डेथ है वो पंद्रह नवंबर ही दी गई है, उन्नीस सौ सैंतीस में उनकी मृत्यु हुई। He was a notable poet, novelist, playwright and short story writer. वो एक जाने माने कवि थे, उपन्यासकार थे, नाटककार थे और लघु कथा लेखक थे। आ, उनकी आ, कई सारी लघु कथाएँ आपने पढ़ी होंगी जिसमें से पुरस्कार बहुत ही प्रसिद्ध है और सिलेबस में अक्सर रहती है हिंदी के सिलेबस में। The name of Jaishankar Prasad is immortal in the history of Hindi literature. Jaishankar Prasad ji का नाम अमर है हिंदी साहित्य में। Jaishankar Prasad is credited for making Hindi language popular amongst the present generation. Jaishankar Prasad को श्रेय दिया जाता है कि उन्होंने हिंदी साहित्य को वर्तमान पीढ़ी में लोकप्रिय बनाया। It is an ironic fact about Jaishankar Prasad, ये बड़ी विडम्बना पूर्ण तथ्य है कि Jaishankar Prasad को, Jaishankar Prasad के बारे में जो बात है that he had to drop out of his school at a very early age due to financial problems of his family, कि उनको बहुत जल्दी ही स्कूल छोड़ना पड़ा क्योंकि उनके परिवार में कुछ आर्थिक समस्याएँ थीं। But his love for literature never died down, लेकिन साहित्य के प्रति जो उनका प्रेम था वो कभी समाप्त नहीं हुआ। Besides Hindi, Jaishankar Prasad was interested in a number of languages. Hindi के अलावा Jaishankar Prasad कई सारी भाषाओं में रुचि रखते थे। However he opted for Hindi to express his thoughts in the form of poems, stories and novels. हालाँकि उन्होंने अपनी कविताएँ लिखने के लिए, कहानियाँ लिखने के लिए और उपन्यास लिखने के लिए हिंदी भाषा को ही अपनी अभिव्यक्ति की भाषा बनाया। He is one of the greatest literary figures in modern Hindi writers. वो आधुनिक हिंदी लेखकों में महानतम लेखकों के बीच गिने जाते हैं। introduction टू पोएम। अब जो पोएम आपके सिलेबस में है Aansoo, उसका एक परिचय देखिए। Aansoo was composed in Hindi by Jaishankar Prasad and it was translated into English by Charles S J White with the title The Garden of Loneliness. तो Aansoo जो कविता है उसको Jaishankar Prasad द्वारा हिंदी में लिखा गया था और इसको अंग्रेजी में ट्रांसलेट किया गया था चार्ल्स एस जे वाइट के द्वारा और इंग्लिश में इसका टाइटल है The Garden of Loneliness. It is an autobiographical poem. ये एक आत्मकथात्मक कविता है। It is an elegy composed in memory of his wife. ये एक एलेजी है। एलेजी से आप परिचित हैं, सेकंड सेमेस्टर में पढ़ चुके हैं। एलेजी पर वीडियो बनाया था और elegy written in a country churchyard आपके सिलेबस में थी, उस पर भी मैंने अलग से वीडियो बनाए थे, दो वीडियो बनाए थे। तो आप अच्छे से परिचित हैं कि किसी की मृत्यु पर लिखी जाने वाली कविता एलेजी कहलाती है। तो ये भी एक एलेजी है जो उन्होंने अपनी पत्नी की स्मृति में लिखी है। He loved her so deeply, वो अपनी पत्नी को इतना गहरा प्रेम करते थे that he did not wish to live without her, क्योंकि वो अपनी पत्नी की मृत्यु के बाद जीना नहीं चाहते थे। After great efforts Jaishankar Prasad recovered his balance of mind. काफ़ी प्रयासों के बाद Jaishankar Prasad ने अपना मानसिक संतुलन पुनः प्राप्त किया। It saved his heart from breaking and rescued his personality from utter collapse. अब ये जो कविता है इसने उनको, उनके दिल को टूटने से बचाया, यानी उन्होंने कविता के रूप में अपने दुख को अभिव्यक्त कर लिया तो उनका दिल टूटने से बच गया और उनकी जो पर्सनैलिटी है, उनका जो व्यक्तित्व है वो बिखरने से बच गया। Aansoo is an account of his miserable condition and restoration of balance. Aansoo एक लेखा जोखा है उनकी मिजरेबल कंडीशन माने उनकी दुर्दशा का, एंड रेस्टोरेशन ऑफ बैलेंस और उनके पुनः संतुलित होने का। Prasad compose it in 1924-25, तो 1924-25 में उन्होंने इस कविता को लिखा है।
He published his its first edition in 1925. Jaishankar Prasad ji ने इस कविता का पहला प्रकाशन uh, निकाला, uh, पहली बार प्रकाशित किया इसको 1925 में। This edition contained only 126 stanzas. इस uh, प्रकाशन में केवल 126 स्टेंजा थे, पद्यांश थे। The second edition was published in 1933 और दूसरा जो संस्करण इस कविता का आया वो 1933 में आया। एंड it contained 190 stanzas और उसमें 190 स्टेंजा थे। Aansoo is also a lyric of love. Aansoo एक प्रेम की कविता है। It has all the qualities of lyrical poetry. इसमें सारी क्वालिटीज हैं, सारी विशेषताएं हैं लिरिकल पोइट्री की। It has strong emotions, great ideas, subjectivity of thought and feeling, high imagination and pictorial art. तो इस कविता में स्ट्रॉन्ग इमोशंस यानी अच्छी भावनाएं हैं, गहरी भावनाएं हैं, ग्रेट आइडियाज महान विचार हैं, सब्जेक्टिविटी मीन्स आत्मपरक विचार हैं, सब्जेक्टिविटी ऑफ थॉट मीन्स विचारों की आत्मपरकता है, एंड फीलिंग और भावनाएं हैं, हाई इमेजिनेशन उच्च कोटि की कल्पना है, एंड पिक्टोरियल आर्ट और इसमें यानी जो शब्द चित्र हैं वो दिए हुए हैं। Aansoo is a long poem consisting of one line one ninety stanzas of four lines each. Aansoo एक लंबी कविता है जिसमें 190 स्टेंजा है और प्रत्येक जो स्टेंजा है, पद्यांश है, वो चार पंक्ति का है। It may रफली be divided into seventeen books. इसको मोटे तौर पर सत्रह किताबों में विभाजित किया जा सकता है, किया गया है। तो जो स्टेंजाज हैं वो इस तरीके से डिवाइडेड हैं। Stanzas are divided into books according to the following chart. ये चार्ट है। बुक वन में देखिए स्टेंजा नंबर एक से लेके चार तक, चार स्टेंजा हैं, नंबर ऑफ स्टेंजाज फोर हैं बुक वन में। बुक टू में पाँच से लेके पंद्रह तक यानी इलेवन स्टेंजाज हैं, ग्यारह स्टेंजाज हैं। बुक थ्री में सोलह से लेकर अड़तीस तक ट्वेंटी थ्री स्टेंजाज हैं। और बुक फोर में फोर्टीन स्टेंजाज हैं, थर्टी नाइन से लेकर फिफ्टी टू तक। बुक फाइव में फिफ्टी थ्री से लेकर फिफ्टी नाइन तक सेवन स्टेंजाज हैं। बुक सिक्स में सिक्सटी से लेकर सेवेंटी फोर तक। आप ये चार्ट चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। एक मिनट, मैं कोशिश करती हूँ कि एक शॉट में ये आ जाएं, लेकिन बड़ा मुश्किल लग रहा है एक शॉट में इनका आना। ठीक है, देखिए शायद अब आ जाएगा। हाँ, अब आप शॉर्ट ले सकते हैं, स्क्रीनशॉट। इसमें पूरे स्टेंजाज और बुक वाइज, स्टेंजा वाइज और एक बुक में आ, किस बुक में कितना, कहाँ से लेकर कहाँ तक स्टेंजाज हैं, ये पूरा आपको एक स्क्रीनशॉट में आ जाएगा। ठीक है, तो आ, हो सकता है कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस में आपसे ये भी पूछ लिया जाए कि किस बुक में कितने स्टेंजाज हैं, कहाँ से कहाँ लेकर कहाँ तक हैं। तो ये आप एक बार पढ़ लीजिएगा अच्छे से।
और total number of books seventeen और total number of stanzas one hundred ninety. ठीक है, अब हमारे जो सिलेबस में है ये इंग्लिश वर्जन है और इसका पहला स्टेंजा देखिए। In this piteous heart now the cripple Ragini plays, why does the moan of its notes swell with an endless ache. तो अभी मैंने जब शुरुआत की थी इस वीडियो की तो मैंने इसका हिंदी वर्जन आपको गाकर सुनाया था कि इन this piteous heart, इस पिटियस माने दया से भरे हुए, करुणा से भरे हुए, दुख से भरे हुए इस हृदय में, इस दिल में, now the cripple Ragini, cripple Ragini को जो हिंदी में कहा गया था विकल रागिनी, तो इसको इन्होंने ट्रांसलेट किया क्रिपल रागिनी। क्रिपल माने वैसे हैंडीकैप्ड होती है। अब रागिनी, राग और रागिनी मतलब एक गीत है, एक शास्त्रीय गीत होता है रागिनी। तो अब वो रागिनी क्या है, क्रिपल है, और विकल का मतलब बेचैन होता है। जो हिंदी में शब्द प्रयोग किया गया है विकल और इंग्लिश में प्रयोग किया गया क्रिपल, तो इसका मतलब है रेस्टलेस, बेचैन। प्लेज माने बजती है। तो जो मेरा हार्ट है, पोइट का जो हार्ट है Jaishankar Prasad का, उसमें एक रागिनी बज रही है, एक गीत बज रहा है, और वो गीत कैसा है, फुल ऑफ रेस्टलेसनेस, बेचैनी से भरा हुआ गीत है। Why does the moan of its notes, moan माने आह होती है, ऑफ इट्स नोट्स, नोट्स माने सुर होते हैं, तो इसके जो सुर हैं उनकी आह, स्वेल मीन्स गूंजती है, इको करती है, फैलती है, with an endless ache. Endless माने जिसका कोई अंत नहीं है, अनलिमिटेड, एक माने पेन। और उसको हिंदी में क्या कहा गया था, असीम, एंडलेस माने असीम, और एक को क्या कहा गया था, आ, वेदना। क्यों हाहाकार स्वरों में वेदना असीम गरजती, इस करुणा कलित हृदय में अब विकल रागिनी बजती, क्यों हाहाकार स्वरों में वेदना असीम गरजती। तो why does this endless pain, this unlimited pain thunders in my heart. So there is an endless music playing in the heart of the poet and that music is full of pain. और हमको ये सुनकर, ये पढ़कर कितना आनंद आ रहा है, है ना। ये कविता देखिए किसी के दुख को व्यक्त कर रही है, किसी के पीड़ा को व्यक्त कर रही है, और हमें इसको पढ़कर आनंद आ रहा है। देखिए मनुष्य का कुछ ऐसा जटिल एक भावनात्मक अस्तित्व है कि उसको पीड़ा में वो रोता भी है, दूसरों की पीड़ा में ऐसा नहीं है जब हीरो सफ़र करता है फ़िल्म में तो हम उसके साथ रोते हैं, उसके साथ हम भी पीड़ित होते हैं, लेकिन हमको आनंद आता है। हमको वो फ़िल्म अच्छी लगती है तभी तो देखने जाते हैं। आपको मालूम है जो टाइटेनिक मूवी है वो दुनिया की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फ़िल्म है, जिसमें कि हीरो मर जाता है, लेकिन वो पीड़ा हमको आनंद देती है। जो जितने गीत हैं, सॉन्ग्स हैं या पोइम्स हैं या फिल्मी गाने हैं जितने भी, उनमें सबसे ज़्यादा सुने जाने वाले जो गीत हैं वो दर्द भरे गीत हैं, वो सबसे ज़्यादा सुने जाते हैं। हीरो दर्द में कराह रहा है, गीत गा रहा है और हमें वो सुनकर आनंद मिलता है, सुकून मिलता है, राहत मिलती है। तो ऐसा ही कुछ आप यहाँ भी महसूस करेंगे, आप इनके साथ सिंपैथाइज करेंगे, आप आपकी सहानुभूति होगी पोइट के साथ और आपको बड़ा अच्छा लगेगा उनकी कविता को सुनकर। और अब देखिए second stanza. Why do the burning tear waves at the heart sea's verge speak their tender sounds of something happened and forgotten. मानस सागर के तट पर क्यों लोल लहर की घातें कल कल ध्वनि से कहती हैं कुछ विस्मृत बीती बातें। ये है इस स्टेंजा का हिंदी वर्जन। तो अब क्या कहना चाहता है, why do the burning tears, यानी क्यों जलते हुए आंसुओं की वेव्स माने लहरें, at the heart sea's verge, यानी जो मेरे दिल का समुद्र है, हार्ट सी जो दिल का समुद्र है उसके वर्ज माने किनारे पर, यानी जलते हुए आंसुओं की लहरें दिल के समुद्र के किनारों पर। समुद्र क्या है? दिल का। देखिए कितनी अच्छी तस्वीर खींची है। और जो लहरें हैं, जो जल है, वो जलते हुए आंसुओं का है। स्पीक their tender sounds, यानी टेंडर माने होती है नाजुक, विनम्र, धीमी, साउंड्स माने आवाज़ें। तो वो बोलती हैं, टकराती हैं, दिल के जो किनारा है, दिल के समुद्र का जो किनारा है उससे टकराती हैं वो लहरें। स्पीक their tender sounds, बड़ी धीमी सी नाजुक सी आवाज़ में बोलती हैं, बताती हैं of something happened and forgotten, कि कुछ हुआ था जो फॉरगॉटन माने भुला दिया गया, भूल गया, यानी कि गुजरते वक्त के साथ वो बहुत सारी बातें भूल गए अपने जीवन की जो उन्होंने अपनी पत्नी के साथ बिताया था, लेकिन आज अचानक याद आ रही है उन्हें अपनी पत्नी की कुछ बातें याद आ रही हैं जो विस्मृत हैं, जो भूल भूल चुके हैं वो, और आज अचानक से वो सब कुछ याद आ रहा है।
थर्ड स्टेंजा देखिए। Why like a mad woman's wail colliding ricocheting does my echoes return repeat from the empty horizon insanely. आती है शून्य क्षितिज से क्यों लौट प्रतिध्वनि मेरी, टकराती बिल खाती सी पगली सी देती फेरी। ये हिंदी वर्जन है। वाई क्यों, like a mad woman's wail, एक पागल स्त्री की का विलाप, वेल माने विलाप, रोना। तो ऐसा लग रहा है जैसे कोई पागल स्त्री विलाप कर रही है, उस पागल स्त्री के विलाप की तरह कोलाइडिंग, कोलाइडिंग माने टकराते हुए, रिकोचेटिंग माने स्किपिंग, उछलते हुए, बिलखते हुए, does my echoes return repeat, यानी मेरी जो आवाज़ है, मेरे रोने की जो आवाज़ है, इको माने होती है प्रतिध्वनि, तो मेरे जोने रोने की जो आवाज़ है वो आकाश से जाकर टकराती है और क्यों लौट आती है, from the empty horizon. Empty माने खाली और होराइजन माने क्षितिज। तो आकाश से जाकर मेरी रोने की ध्वनि, मेरा विलाप टकराता है, और कैसे टकराता है, जैसे किसी पागल स्त्री का रुदन हो। इंसेनली, इंसेन माने पागल होता है, तो एक पागल स्त्री का रुदन जैसे हो और वो आकाश से जाकर टकरा रहा हो और वापस लौट रहा हो, मेरे हृदय की आवाज़ उसी तरीके से टकराती है आसमान से और लौट आती है। और अब फोर्थ स्टेंजा देखिए। Why like the Ganges of stars anguished chopping over its banks does my consciousness river entail waves that yield with such strain. क्यों व्यथित व्योम गंगा सी छिटका कर दोनों छोरें, चेतना तरंगिनी मेरी लेती है मृदुल हिलोरें। मतलब वाई क्यों, like the Ganges of stars, Ganges of stars जो आकाश गंगा है, जो व्योम गंगा बोला गया है इसको Jaishankar Prasad के द्वारा, व्योम माने आकाश होता है, और आकाश गंगा की तरह, why like the Ganges of stars, आकाश गंगा की तरह क्यों, एंग्विश्ड, एंग्विश होती है चिंता, एंग्विश्ड माने चिंतित, chopping over its banks, banks होते हैं किनारे, चॉपिंग ओवर जो ओवरफ्लो कर रही है, फ्लडेड हो जैसे बाढ़ आ गई हो भावनाओं की, तो क्यों परेशान चिंतित गंगा की तरह लह, और उसमें जो जो जल भरा हुआ है वो दुख का है, आंसुओं का है, और वो इतना ज़्यादा है कि उसके बैंक्स जो किनारे हैं वो किनारों को के ऊपर होके ओवरफ्लो कर रही है, चॉपिंग ओवर इट्स बैंक्स, अपने किनारों को लांघ कर ऊपर से होकर वो बह रही है।
Does my consciousness river consciousness Chetna river नदी, मेरी चेतना की नदी एंटेल एंटेल का मतलब वैसे तो होता है उत्तराधिकार निर्धारित करना किसी का, लेकिन यहाँ पर वो पैदा कर रही है, जो कॉन्शियसनेस है, जो चेतना है कवि की, वो पैदा कर रही है वेव्स माने लहरें that yield जो कि निकल रही हैं बाहर आ रही हैं उस गंगा से विद सच स्ट्रेन ऐसी स्ट्रेन होती है लय, धुन मेलोडी तो ऐसी मेलोडी के साथ, ऐसी धुन के साथ ऐसी लय के साथ वो लहरें अपने किनारों को तोड़कर बाहर आ रही हैं। तो आपने देखा होगा कि जब कोई यादें आती हैं तो एक के पीछे एक एक के पीछे एक एक के पीछे एक यादें आती चली जाती हैं। ये हुआ था, फिर ये हुआ था, हम पहली बार वहाँ मिले थे, पहली बार वो ऐसे थे, वो जगह थी, वो वक्त था, वो दिन था। तो एक के पीछे एक यादें आती चली जाती हैं, जैसे लहरें आती हैं नदी में, एक के पीछे एक लहरें आती जाती हैं। तो वैसे ही यहाँ कवि की चेतना में, कॉन्शियसनेस में, उसके हृदय में एक के पीछे एक यादें आती चली जा रही हैं लहरों की तरह। तो बुक वन में चार ही स्टेंजा हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम बुक टू करेंगे, उसमें इलेवन स्टेंजाज हैं। ये वीडियो मैं यहीं समाप्त करूँगी। धन्यवाद।